अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैं एक ऐसी डिग्री के बारे में बात करूंगी जिसका वाकई बहुत स्कोप है, स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जो ऑब्वियसली अगर उनका एम डी कैट का टेस्ट भी क्लियर हो जाता है और उनका किसी भी रीज़न से एम बी बी एस में एडमिशन नहीं हो पाता, तो वो ये डिग्री ज़रूर कर सकते हैं जिसका नाम है माइक्रोबायोलॉजी। बी एस माइक्रोबायोलॉजी से मुतालिक मैं ऑलरेडी एक कंप्लीट वीडियो बना चुकी हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक मेंशन कर दूँगी, आप लोग वो वीडियो भी जाके देख सकते हैं। आज मैं MPhil in microbiology पे जो है वो वीडियो बनाऊंगी ताकि फर्दर जो एम फिल करना चाहते हैं स्टूडेंट्स और जानना चाहते हैं कि आखिर MPhil Microbiology क्या है और क्या डिफरेंस है एम एस और MPhil Microbiology में, ये तमाम तर चीज़ें जो है मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में शेयर करूंगी। तो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले मैं बताती हूँ कि एम फिल और एम एस माइक्रोबायोलॉजी में क्या डिफरेंस होता है। एम फिल जो है वो रिसर्च बेस एक डिग्री है और जो एम एस है ऑब्वियसली वो प्रैक्टिकल बेस है, उसके अंदर आप लोगों के पास ऑप्शन होती है थीसिस करने की, सेलेक्ट करने की या नहीं करने की। अच्छा, माइक्रोबायोलॉजी और एम फिल और एम एस में ये भी डिफरेंस है कि इन दोनों की टाइम ड्यूरेशन भी थोड़ी सी चेंज है। अगर आप लोग मास्टर्स करते हैं माइक्रोबायोलॉजी में तो आप लोग कंप्लीट टू इयर्स लगाते हैं और अगर आप लोग एम फिल करते हैं तो उसके वन से लेकर टू इयर्स लगते हैं, मतलब वन से वन ईयर कंप्लीट लगता है और टू इयर्स जो है, जो सेकेंड ईयर होता है आप लोगों का, उसमें आप लोग रिसर्च बेस्ड चीज़ें जो है वो ज़्यादा करते हैं, तो इसकी ड्यूरेशन भी थोड़ी डिफरेंट होती है। बेसिकली माइक्रोबायोलॉजी एक फंडामेंटल डिग्री है जिसके अंदर हम लोग माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में रिसर्च करते हैं। ये सब चीज़ें तो आप लोग बैचलर्स में अगर पढ़ के आए हैं तो आप लोग इसके बारे में जानते ही होंगे। साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता दूं कि माइक्रोबायोलॉजी का स्कोप बहुत ज़्यादा अच्छा इस लिहाज से भी है क्योंकि जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स भी इंक्रीज़ हो रहे हैं। ह्यूमन बॉडी यहाँ पे डिकम्पोज हो जाए तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसको खाने आ जाते हैं, या कोई नया बच्चा पैदा हो जाए तो उसके साथ साथ ऑर्गन माइक्रो ऑर्गेनिज्म साथ साथ आते हैं। इसके साथ साथ जर्म्स, बैक्टीरिया, इस तरह की चीज़ें हवा में, आलूदगी में, आलूदगी से इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा आ चुकी हैं, तो इस वजह से इन पे रिसर्च भी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। और स्पेशली पिछले दिनों कोविड के डेज़ में भी हमने देखा था कि माइक्रो बायोलॉजिस्ट जो थे उनका बहुत अहम किरदार था। उन्होंने जो है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पे प्रॉपर रिसर्च की, वायरस पे रिसर्च की, बैक्टीरियाज पे रिसर्च की और आप लोगों को बताया कि ये किस तरह के सब्सटेंसेस होते हैं, या आपको कोई बीमारी होती है या कोई बैक्टीरिया आपकी बॉडी में एंटर करता है तो वो किस रीज़न से होता है, या उसके अंदर कौन-कौन से उसके उसके क्या साइड इफ़ेक्ट्स हैं, प्रोज और कॉन्स कौन-कौन से, ये तमाम तर चीज़ें माइक्रोबायोलॉजिस्ट बताते हैं। अब इसकी जॉब्स अपॉर्चुनिटी की अगर मैं आप लोगों के साथ बात करूं तो आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं कि जॉब्स में बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल हैं माइक्रोबायोलॉजिस्ट के तौर पे। आप लोग असिस्टेंट बन सकते हैं, रिसर्च माइक्रोबायोलॉजिस्ट असिस्टेंट बन सकते हैं, बायोटेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं, माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन सकते हैं, उसके अलावा रिसर्च बेस्ड बायोलॉजिस्ट, माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन सकते हैं। उसके अलावा टीचिंग के करियर को आप लोग अडॉप्ट कर सकते हैं। मतलब एमफिल एक प्रोफेशनल लेवल डिग्री है, स्कॉलर लेवल डिग्री है। उसके साथ साथ आप लोग क्लिनिकल इम्यूनोलॉजिस्ट बन सकते हैं। उसके अलावा आप लोग फूड टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं, क्योंकि फूड के अंदर भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उस पर भी रिसर्च कर सकते हैं। तो इस तरह के आप लोग बहुत सारी फील्ड्स को अडॉप्ट कर सकते हैं। मैं आप लोगों को बताती हूँ फुल स्क्रीन करके कि आप लोग हाईएस्ट कौन सी इसमें जॉब्स हैं जो कि अवेल कर सकते हैं कि आप लोग जो है माइक्रोबायोलॉजिस्ट, माइक्रोबायोलॉजी के रिसर्च असिस्टेंट बन सकते हैं, जो कि हाईएस्ट पेड जॉब में से एक है। क्वालिटी कंट्रोल माइक्रोबायोलॉजिस्ट बन सकते हैं, बायोलॉजिकल एंड मेडिकल साइंटिस्ट बन सकते हैं, बैक्टीरियोलॉजिस्ट बन सकते हैं। बैक्टीरियोलॉजिस्ट वही जो बैक्टीरियाज और मिनी ऑर्गेनिजम्स पे रिसर्च करते हैं डीप। उसके अलावा आप लोग माइक्रोबायोलॉजी रिसर्च साइंटिस्ट बन सकते हैं, जिसका बहुत अच्छा स्कोप है। अच्छा जी, ये वो फील्ड थी जिनका हाईएस्ट स्कोप है, जो कि हाईएस्ट पेड है, मतलब सैलरी एक्सपेक्टेशन आप लोगों की बहुत अच्छी होती है, मतलब आप लोगों की एक्सपेक्टेशन से मीट करती है। अगर आप लोग एमफिल करते हैं और इतनी मेहनत करते हैं तो मीट करती है। अब आप लोगों को ड्यूरेशन मैंने अब ऑलरेडी बता दी है कि एमफिल की जो ड्यूरेशन है वो वन से टू इयर्स के दरमियान होती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे अगर हम लोग जंप करें तो ऑब्वियसली इसके लिए ज़रूरी है कि आप लोगों का बैकग्राउंड जो है वो साइंस डिग्री से हो, बैचलर्स की sixteen years of education complete हो एमफिल के लिए, और बैचलर्स की जो भी डिग्री हो वो माइक्रोबायोलॉजी में हो, बायो biological sciences में हो, बायोलॉजी में हो, chemistry में हो, इनमें से किसी में से होगी तो ही आप लोग एलिजिबल होंगे। अदरवाइज ये नहीं कि आप लोगों ने सोशियोलॉजी पढ़ी है तो आपने कहा कि मैं MPhil Microbiology कर लूँ, नहीं। बैकग्राउंड आप लोगों का साइंस ग्रुप से होना चाहिए। उसके अलावा आप लोगों का जीपीए जो है वो 2.00 आउट ऑफ 4.00 होना चाहिए, उससे कम होगा तो मुश्किल होगी। और अगर आप किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन लेते हैं तो थर्ड डिवीजन जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं है, ठीक है, चाहे प्राइवेट हो चाहे गवर्नमेंट हो, थर्ड डिवीजन नहीं आनी चाहिए। एमफिल एक रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली डिग्री है तो उसके लिए थर्ड डिवीजन नहीं होनी चाहिए। और अब हम बात करते हैं Universities की कि कौन कौन सी Universities इस डिग्री को करवाती हैं। लिस्ट आप लोगों के सामने मौजूद है। यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब है, बाचा खान यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ पेशावर है, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर यूनिवर्सिटी है, इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर है, बहाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी है, और भी बहुत अच्छी अच्छी Universities हैं जहाँ पे आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, स्पेशली वो MPhil in microbiology करवाती हैं, ठीक है। तो ये हो गई Universities की बात। मेरिट पे अगर हम लोग आएँ और फीस पे अगर आएँ, फ़ीस पे पहले आते हैं, फ़ीस पे आएँ तो अगर आप किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी जैसे पीयू है और इस तरह की यूनिवर्सिटी है वहाँ पे एडमिशन लेते हैं तो इनकी फ़ीस अप्रॉक्सीमेटली तीस हज़ार से चालीस हज़ार के दरमियान होती है। और अगर आप किसी प्राइवेट में लेते हैं, यूएमटी हो गई या इस तरह की कोई हो गई, तो वो ऑब्वियसली एक्सपेंसिव है, one lakh, one lakh plus, one lakh fifty thousand, इस तरह करके वो लोग फ़ीस आपसे लेते हैं। तो it's totally up to you आप लोग कहाँ से करना चाहते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें मेरिट की जो हमें ऑलरेडी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में भी बता चुकी हूँ कि गवर्नमेंट में एडमिशन लेने के लिए आप लोगों का 2.5 आउट ऑफ 4.00 सी जीपीए बनेगा ना बैचलर्स में, तो ही आप लोगों को एडमिशन मिलेगा। और आई थिंक एमफिल में मैट्रिक और इंटरमीडिएट के सब्जेक्ट्स का और उनके मार्क्स का कोई लिंक नहीं होता। सब्जेक्ट्स का होता है ऑब्वियसली, एफएससी होनी चाहिए आप लोगों की, मगर मार्क्स का और एग्रीगेट का कोई मतलब उसमें पार्ट नहीं होता, वो बैचलर्स में ही होता है। और अगर आप लोग प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो 2.00 हो। माइक्रोबायोलॉजी साइंस की डिग्री है तो उसके लिए भी प्राइवेट का भी कुछ क्राइटेरिया है, 2.00 हो या third division is not acceptable, third division ना हो तो ही आप लोगों को एडमिशन मिल सकता है। मैं इन सब के रेलिवेंट लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में मेंशन करती रहती हूँ जो भी मैं वीडियोस बनाती हूँ, और इसका भी रेलिवेंट लिंक बीएस माइक्रोबायोलॉजी का मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। आप लोग पहले वो देखिएगा फिर इस वीडियो को देखिएगा। मुझे दें इजाज़त, मैं दोबारा आऊँगी। अल्लाह हाफ़िज़।